Hi everyone, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपना IBPS clerk pre 2021 का स्कोर कार्ड जो मैंने लास्ट ईयर दिया था। और जो मेरा एग्ज़ाम था ये था 19 दिसंबर को, और दो दिन IBPS clerk का एग्ज़ाम हुआ था, एक 18 तारीख को हुआ था और एक 19 तारीख को हुआ था, और मेरा 19 को था। और शिफ्ट फ़िलहाल मुझे याद नहीं आ रही शिफ्ट मेरी कौन सी थी, तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ मेरा कितना स्कोर इसमें आया था। तो अगर मैं बात करूँ इंग्लिश सेक्शन की, तो इसमें मेरा स्कोर था 16.75 और सेक्शन कट ऑफ आप देख सकते हो काफ़ी कम है, तो मतलब सेक्शन कट ऑफ तो ईजी होता है वैसे भी क्लियर करना। उसके बाद अगर मैं क्वांट की बात करूँ तो क्वांट में मेरे हैं 28.25 और रीजनिंग में मेरे हैं 28.25 अगेन। और ओवरऑल अगर मैं अपना स्कोर बोलूँ तो, तो मेरा है 73.25 and the cut off was 74.50। अभी आप लोग सोच रहे होंगे इतने कम मार्क्स कैसे, तो चलो फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे आप लोगों के साथ बतानी है आप लोगों को। तो मेरे जो अटैम्प्ट थे ये लगभग अटैम्प्ट मेरा 89 था, जहाँ तक मुझे अच्छे से याद है 88 89 क्वेश्चंस मैंने अटैम्प्ट किया था वहाँ पर। और मेरी और मेरा जो एग्ज़ाम था ये 19 को था। और आ, ऐसा ऐसा स्टूडेंट्स ने कहा कि जो 19 तारीख को जो एग्ज़ाम था तो उसकी जो सभी शिफ्ट में जो एग्ज़ाम आया था उसका लेवल ईजी था एज़ कंपेयर टू जो 18 को हुआ था। तो हुआ क्या, आप यूट्यूब पर और इनफैक्ट कहीं भी किसी भी स्टूडेंट से पूछना जिनका 19 तारीख को था, मैक्सिमम स्टूडेंट्स का आप लोगों को यही मतलब आपको आंसर मिलेगा कि जिन जिन का 19 तारीख को था उनमें से किसी का भी प्री क्लियर नहीं हुआ। अब ये हुआ क्यों? ये सब जो हुआ है ये हुआ है नॉर्मलाइजेशन के चक्कर में। तो नॉर्मलाइजेशन एक, मैं ये कहूँगी नॉर्मलाइजेशन IBPS का एक वायरस है, ठीक है, और वो वायरस जो होता है हम जैसे स्टूडेंट्स पर सीधे अटैक करता है। तो ये समझ लो जो मेरा इतना कम स्कोर आया ना 89 होने के बावजूद भी 73.25 दे दिए। सबसे पहले तो मुझे शॉकिंग ये लगा था कि मेरा IBPS clerk pre जो है ये क्लियर हुआ क्यों नहीं। और उसके बाद जब स्कोर कार्ड आया तो स्कोर कार्ड में मैंने देखा मेरे 73.25 मार्क्स, जो कि इतने कम आ ही नहीं सकते। आप लोग खुद सोचो अगर कोई 89 अटेम्प्ट कर रहा है, और चलो मैं मान लेती हूँ मेरे इंग्लिश में रॉन्ग थे, रीजनिंग में अगर एक आधा गलत हो गया, क्वांट में हो गया, तो आप मुझे 73 मार्क्स कैसे दे सकते हो? 89 में से अगर मेरे 5 भी रॉन्ग होते हैं तो तब भी मेरा जो स्कोर है वो एटीज़ में ही आना है, 73 में वो किस तरीके से आ गया? तो ये जो चीज़ मुझे पता है ये सिर्फ और सिर्फ नॉर्मलाइजेशन के चक्कर से हुआ है। तो यूजुअली होता क्या है, ईजी शिफ्ट वालों पर हमेशा नॉर्मलाइजेशन को जो आ, का जो साया होता है वो मंडराता रहता है। तो पहले जब मेरी इजी शिफ्ट आया करती थी ना तो मैं बहुत खुश होती थी कि वाओ चलो इजी शिफ्ट आई है। बट अब मैं प्रे करती हूँ कि मेरी हार्ड शिफ्ट आए, क्योंकि मेरा जब जब ईजी एग्ज़ाम में मेरा ईजी शिफ्ट में मेरा एग्ज़ाम हुआ है, मेरा तब तब 2020 में हमेशा ईजी शिफ्ट मुझे मिली, तो मेरा किसी में भी मेरा प्री क्लियर नहीं हुआ, सिर्फ एक SBI का हुआ था। और जब जब मेरा हार्ड शिफ्ट में मेरा एग्ज़ाम होता था ना और मुझे लगता था कि मेरे अटैम्प्ट बहुत कम हुए हैं, बच्चे तो एटीज़ में करके आए हैं और मैं इतना कम करके आई हूँ, मेरा हो ही नहीं सकता क्लियर, तब उस समय मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो जाता था। अब मुझे नहीं पता इनका तरीका क्या है, किस तरीके से ये मार्क्स जो हैं ये डिडक्ट करते हैं और किसी को, किसी का जो मार्क्स होता है वो बढ़ाते हैं, I don't know, और इनफैक्ट किसी को भी नहीं पता होगा। बट जो ये तरीका है इनका, ये बहुत ही अनफेयर है, क्योंकि ऐसे में जो स्टूडेंट्स होते हैं, हम जैसे स्टूडेंट्स जो इतने टाइम से प्रिपेयर कर रहे हैं, और अभी मैं एक सच आप लोगों को बताऊं तो आज के टाइम पे ना, पहले ये कहते थे कि प्री इजी होता है, मेंस निकालना ज़्यादा टफ होता है, बट आज के टाइम पे दोनों ही चीज़ें एक ही लेवल पर हैं। प्री निकालना भी उतना ही इम्पॉर्टेंट हो गया है जितना कि मेंस निकालना। इम्पॉर्टेंट तो है ही, लेकिन टफ जो कंपटीशन है ना, अब मुझे ऐसा लगता है वो कंपटीशन हमें प्री में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि प्री में ये होता है कि नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं और उनमें से कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनकी मेंस की तैयारी अच्छी नहीं होती लेकिन प्री की अच्छी होती है, उनका अटैम्प्ट अच्छा होता है, उनकी एक्यूरेसी अच्छी होती है, तो उनका क्लियर हो जाता है। हालाँकि बाद में फिर उनका मेन्स होता है नहीं, नहीं होता, वो मुझे नहीं पता, लेकिन वो बच्चे जिनका स्पीड कम हो या फिर जिनकी एक्यूरेसी अच्छी नहीं होती, लेकिन मेंस की अगर मैं बात करूँ, अगर वो मेंस का अच्छा खासा उन्होंने पढ़ा हुआ है, उनको ये रहता है कि चलो प्री हो जाएगा तो मैं मेंस का कर लूँगा, तो उनके लिए दिक्कत वाली बात हो जाती है, क्योंकि ऐसे में प्री निकालना बहुत टफ हो जाता है। और मेरी भी जो स्पीड है वो उतनी कुछ ख़ास नहीं है, एक्यूरेसी मैं अब कोशिश करती हूँ कि मैं उसे अच्छी बना कर रखूँ, बट स्टिल ये मेरा लास्ट ईयर का था जो मैंने शेयर किया। अगर आप लोग चाहते हो मैं अपना पीओ का भी आप लोगों के, आप लोगों के साथ शेयर करूँ अपना पीओ का स्कोर कार्ड लास्ट ईयर का प्री का, तो मैं वो भी कर दूँगी। और ये जो सारे जो मेरे स्कोर कार्ड थे ये मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखे हुए थे। हालांकि लास्ट ईयर मेरा ऐसा कोई पर्पस नहीं था कि मैं यूट्यूब पर अपना एक बैंकिंग चैनल बनाऊंगी, जो मेरा था कि मैं सिलेक्शन के बाद बनाऊंगी, बट फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी journey you know preparation mode से ही दिखाते हुए आप लोगों के साथ चलूँ। तो फिर अब देखो होता क्या है, जिनका सिलेक्शन होता है हम लोग उन्हें सुनना, उन्हें देखना, उनकी एडवाइस फॉलो करना बहुत पसंद करते हैं। बट ये देखो ना, अगर मैं आप लोगों के साथ स्टार्टिंग से शेयर कर रही हूँ, अभी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है, मैं आ, मतलब आप ही लोगों के लेवल पर हूँ, तो फिर अगर आप लोगों के लेवल से उठ कर जाती हूँ और फिर मेरा सिलेक्शन हो जाता है, तो I think ये काफ़ी लोगों के लिए इंस्पायरिंग भी होगा और मेरे लिए भी बहुत, मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि फिर मैं और अच्छे से आप लोगों को हेल्प कर पाऊँ। और बस यही था इस वीडियो में। अब मैं कल आप लोगों के साथ अपने मॉक्स के मार्क्स शेयर करूँगी, तीन चार मॉक के एक साथ कर दूँगी। Bye bye.